गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोगों ने exercise A and exercise B homework में की है? Very good. Now let's solve exercise C on page number 18. Okay, चलो सबसे पहले तो क्वेश्चन पर लेते हैं कि क्या है। Underline the correct pronoun in each sentence. Okay, हमें यहाँ पे दो ऑप्शन दिए गए, उसमें से जो करेक्ट प्रोनाउन है उसके नीचे अंडरलाइन करना है। मैंने आपको कल होमवर्क दिया था कि आपको सब कुछ याद करना है कि ही, शी, इट कहाँ पे यूज होता है, आपने किया? वेरी गुड। तो अब हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज सी, ठीक है। फर्स्ट, ही और शी इज माई सिस्टर. अभी मैंने कल बताया था सिस्टर किसके साथ, सिस्टर के साथ क्या यूज होता है? शी, राइट। तो यहाँ पे आंसर आएगा she. She is my sister. Okay, second, he और it is going to school. अभी आप सोचो ही आएगा कि इट? इट हम किसके लिए यूज करते हैं? या तो एनिमल्स, बर्ड्स या कोई थिंग के लिए, राइट। तो वो लोग तो स्कूल जाएंगे नहीं, तो आंसर क्या आएगा? He. He is going to school. Third, he और शी इज माय अंकल. अभी अंकल के लिए क्या यूज होता है? अंकल एक, अ, अंकल यानी आदमी, राइट। तो उनके लिए क्या यूज होता है? He. He is my uncle. Next, fourth one, it और he is my pet dog. अभी देखो डॉग आया, पेट डॉग आया, लेकिन कोई डॉग है, पेट है, फिर भी डॉग तो कहलाएगा ही। तो यहाँ पे आंसर में क्या आएगा? एनिमल्स के लिए हम क्या यूज करते हैं? इट। तो आएगा it is my pet dog. It और शी इज अ बैट. अभी बैट के लिए भी हम क्या यूज करते हैं? थिंग है तो इट, तो it is a bat, right. Next, he और इट इज एन ऑरेंज. अभी ऑरेंज है तो वहां पे हम ही तो लगाएंगे नहीं, ही किसी लड़के या आदमी के लिए यूज होता है तो, तो यहाँ पे आंसर में क्या आएगा? It is an orange, right. पता चला ना फिर से? आपने कल होमवर्क किया होता और ठीक से पढ़ा होगा लेसन तो आपको पता चल जाएगा कि शी कहाँ यूज होता है, ही कहाँ यूज होता है और इट कहाँ यूज होता है। ओके, अब हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज डी।
क्वेश्चन पढ़ ले। रीराइट द सेंटेंस हमें ये सेंटेंस फिर से लिखने हैं, लेकिन कैसे? Use pronouns in place of underline words यहाँ पे जो अंडरलाइन किए गए उस वर्ड की जगह पे हमें प्रोनाउन यूज करना है। यानी कि फिर से, अगर लड़की हो तो शी यूज करना है, फिर लड़का हो तो ही यूज करना है, और थिंग या एनिमल या बर्ड कुछ भी हो तो इसके लिए इट का यूज करना है राइट वेरी गुड चलो तो अभी हम सॉल्व करते हैं। फ़र्स्ट दिस इज़ रितु ये रितु है। रितु इज़ माय फ्रेंड ठीक है? तो रितु है गर्ल है, यानी हाँ यहाँ पे आएगा शी तो आंसर क्या आएगा? This is Ritu. She she is my friend. ठीक है, पता चला? Very good next this is my rabbit my rabbit is white तो इसके लिए रैबिट है तो वहां पे क्या यूज होता है? इट तो आएगा आंसर क्या? This is this is my rabbit. It is white. Okay. Next, third one. This is Anil. Anil is my brother. अभी ये लड़का है, इसलिए यहाँ पे अनिल की जगह पे जो अंडरलाइन में अनिल है उसकी जगह पे क्या यूज होता है? ही। तो क्या आएगा? This is Anil. He is my brother. पता चला? वेरी गुड अब ये बताओ, इसमें क्या आएगा? This is a ball. The ball is red. बताओ, पता चला? वेरी गुड बॉल है, वो थिंग है, इसीलिए बॉल की जगह पे क्या आएगा? इट जो अंडरलाइन वाला द बॉल है उसकी जगह पे। तो आंसर आएगा this is a ball. It is red. ठीक है? Very good.